आज मैंने विधान सभा में निवेदन किया है मेरी पत्नी अम्रूता फड्नेविस इन्होंने एक एफायार दाखिल की है जिसमें उनके माध्यम से रश्टाचार करके और ब्लैकमेल करके दबाव बना कर किस प्रकार से अपनी केसेस वापिस लेना ब्रश्टाचार करना इसकी कोशिश की गई इसके बारे में एफायर है अनिल जैसिंगानी ये एक बुकी है जो पिछले करीब चार से पाथ सालों से एपसकॉंडिंग है देश के बिनना बिनना राज्जों में उनके ओपर चौदा केसेस चल रही है और उनकी बेटी अनिक्षा जो पड़ी लिखिये है और संब्रांत नजर आती है उन्होंने पहले 2015-16 में मेरी पत्नी से संपर्क किया था बाद में कोई संपर्क नहीं था और जिस समय बहाराष्ट में M.V.A की सरकार आई उसके बाद 2021 से वह वापिस मेरी पत्नी के संपर्क में आई उस समय उन्होंने ये बताया कि मैं ड्रेस डिजाइनर हो मैं ड्रेस डिजाइन करती हूँ आप मेरे ड्रेसेस पहनिये मैं अटफिशल जूलरी का काम करती हूँ और धीरे धीरे मेरे पत्नी का विश्वास संपाधित करने की कोशिश की मेरी मा गुजर गई है उस पर मैंने किताब लिखिए आप उस किताब का विमोचन कीजिए मैं पचास परमुक महिलाओं में आई मेरा स्वागत कीजिए ऐसे कई चीज़ें बता कर वो बहुत करीब आई और फिर उसने एक बार ये कहने की कोशिश की कि मेरे जो पिताजी है वो पुलीस को इनफार्म करते थे बुकिस को पकड़ कर देते थे और उसके बदले में पैसा मिलता था और ये काम में आप मुझे मदद कीजिए और ये बोलना उसने शुरू किया जैसे सरकार बदली और हमारी सरकार आई उस समय ये बोलना शुरू किया तो मेरी पत्नी ने बहुत स्पश्टूप से का कि हमारा काम नहीं है फिर उसने का मेरे पत्नी को मेरे पिता को फसाया गया है उनके उपर गलत केसेस लगाया गया है तब मेरी पत्नी ने बहुत स्पश्चब्दों में कहा कि आपको अगर फसा गया तो आप एक निवेदन BCM को दीजिए वे उस पर देखेंगे लेकिन धिरे धिरे ऐसा ध्यान में आया कि ये कुछ गलत काम कर रही है और फिर उसने एक दिन ये कहा कि मेरे पिता जी को छुड़ाने के लिए हम एक करोड रुपया लेने को तयार है और उसके बाद कई बाते और कही और मेरी पत्नी ने उसके बाद उसको ब्लॉक किया ब्लॉक करने के दो दिनों बाद ये ने मोबैल पर ब्लॉक किया ब्लॉक करने के दो दिन बाद एक अन्नोन नंबर से कुछ मेसेज़ेस और कुछ वीडियोज आए और उसके बाद उसमें जिनों ने भेजे थे वो अनिल जे सिंगानी थे कि आपने मेरी बेटी को ब्लॉक किया आप अन्ब्लॉक कीजिए हमको हमारी सारी केसेस वापिस ले लीजिए और कुछ और डिमांज की गई ये करिए नहीं तो ये जो वीडियो है हम सारवजनिक करेंगे अब ये वीडियो क्या है तो इसमें वो मेरी पत्नी को एक हार पहना रही है मेरी पत्नी को अंगुठी पहना रही है यहां तक तो ठीक है लेकिन दो वीडियो ऐसे तयार किये है कि जिसमें एक वीडियो में वो बाहर कही पर एक बैग में पैसे भर रही है और बार में उसी प्रकार की बैग वो मेरे घर में काम करने वाली महला को दे रही है और फिर उसने कहा कि मैंने पैसा दिया है जैसे ही ये सारे वीडियोज आए तुरंट मैंने एफायर करवाई और एफायर करवा के ये सारे वीडियो फॉरेंजिक जाज को भेज दिये और पुलिस के कहे अनुसार हमने उनको एंगेज करना शुरू किया क्योंकि अनिल जे सिंगानी ये फरार थे फॉरेंजिक में ये तो बिल्कुल क्लियर कट रिपोर्ट आया कि जो पैसे भरी हुई बैग है और जो दी हुई बैग है उसमें अंतर है और फ्रेम बाइ फ्रेम बहुत क्लियर कट वो सारी बाते एस्टेबलिश हुए उसका क्लियर कट रिपोर्ट भी आया लेकिन फिर भी हम उनको एंगेज कर रहे थे और जब एंगेज कर रहे थे ऐसे समय इतनी सारी बाते रेकॉर्ड पर आई है कई नेताओं के नाम आये है कुछ अधिकारियों के नाम आये है और ऐसा मानना है कि शायद M.V.A की सरकार में अपनी केसेश वापिस लेने के लिए इस कॉंस्पिरेसी की शुरुवात उन्होंने की थी और सरकार बदल गई तब उनके ध्यान में आया कि अब ब्लेकमेल करके हम अपनी केसेश वापिस ले सकते है इसमें ये जो F.I.R हुई थी उसके बाद ये सारी चीज़े हम लोगोंने रेकॉर्ड पर लाई उसी समय लाई F.I.R इसलिए डिक्लियर नहीं किया था क्योंकि ये जो एप्सकॉंडिंग व्यक्ति था इसको पकड़ना था इसके साथ एंगेज कर रहे थे क्योंकि ये VPN से बात करता था ये नंबर से बात नहीं करता था इसलिए ये सारी चीज़े जैसे जैसे बाहर आई किन्तु चुकि एफायर हुआ था और वो एफायर होने के दो दिन में कोट बेजना पड़ता है इसलिए उसके एक खबर आई और खबर आने के बाद उसके उपर कारवाई तो हुई लेकिन अभी भी ये व्यक्ति छपड़ा नहीं है शायद इसके करणवा अलर्ट हुआ है पर पुलीस उसको ढूंड रही है लेकिन मैं ऐसा मानता हूँ कि राजनीती में ये बहुत ही निचला स्तर है मैं किसी के ओपर अब आरोप नहीं करता क्योंकि उस व्यक्ति ने ऐसे ऐसे लोगों के नाम लिये है तो उसमें से कितनी चीज़े सच है और कितनी जूट है ये सारी चीज़े तप्तिश के बारी धार में आएगी लेकिन उसने मुंबे के एक पुराने पुलीस कमिशनर का भी नाम लिया हुआ है और मैं उसके बारे में ज्यादा नहीं कहूँगा लेकिन जब मैंने पुलीस में पता किया तो जिस समय ये सरकार थी उस समय उसकी केसे वापिस लेने की कारवाई शुरू हुई थी उसके ओपर कुछ नोटिंग भी हुआ है तो मुझे लगता है कि कुल मिला कर ये जो कॉंस्पिरसी है ये व्यक्ति जब छपड़ेगा तो पुरी कॉंस्पिरसी बाहर आएगी और अभी पुलीस ने कुछ चापे मारे हैं कुछ कारवाई या की है मैं इससे ज़्यादा इसलिए नहीं बोलना चाहता कि पुलीस की तफ्तिश में मैं ज़्यादा दखलंदाजी नहीं करना चाहता किन्तो मुझे लगता है कि जो मैं लगातार कह रहा था कि जिससे में पुरानी सरकार थी कुछ प्रयास किये जा रहे थे वो तो अलग प्रयास थे एक नया प्रयास ये सामने आया है और इसके एविडंस जैसे ही मुझे मिलेंगे तो मैं बाकी बचे हुए एविडंस भी आपके सामने लाऊगा कुछ चीजे चार्चिट के माध्यम से आएगी तब आपको मिलेगे मराठी मने मी सभागुरुआत निवेदन केला है हिंदीत जालान होतो मुण हिंदी चा सगया पत्र करांची विनंती होती कि हिंदीत निवेदन कराऊ मुण मी हिंदीत निवेदन केला है असा है राजय किया राजय किया कट आहे कि नहीं है लवकर स्थरेल इतक्या वेगवेगा लोकांचे नावग एतले है पड़ एकिकले प्राइवेटली ते सांगताथ कि एननी सांग इतलो मग इंडारेक्टली परत मेसेज पटोताथ कि तुम्हें भणालतेचा नावग्यू यचा अर्था अशा लोकानोर विश्वास ठेवता एतना है जो परेंटो पुरावा हाथी यतना इतो परेंटो क्या संद्रवात में बोल्डार नाई इससे पहले भी एक पूरु मंत्री ने आप पर कुछ आरोब लगाये थे उस केस से इस का कुछ लिंक है क्या उस केस से इसका कोई तालुकाद दिखता नहीं है इसका मतलब वो सच है या नहीं है इसकी तफिश के भी ना तो नहीं किया जा सकता कल को कोई हमारा नाम ले ले तो थोड़ी हम कोई दोशी होते इसले इसकी तफिश होगी जो बाते उन्होंने कही है क्योंकि हम लोग तो एंगेज कर रहे थे तो एंगेज करने में कुछ बाते उन्होंने मोबैल पर कहिए कुछ उनकी बेटी ने प्राइवेटली कहिए उसको भी हमने उसी सवे पुलिस को बताया है तो यह पूरी केस डायरी चल रही है यह थोड़ा और समय शायद मिल जाता तो यह वेक्ति भी हात में आजाता मुझे अभी अभी उसको अपडेट नहीं नहीं देके मैं इसके बार में इससे जदा नहीं पोलना चाहता आप भी इसमें अटकले मत लगाईए जल्दी कई चीज़े बाहर आएगी और चार्चीट में तो बहुत ज़्यादा चीज़े आएगी क्योंकि कुछ फॉरेंजी कुछ आने बाकी है कैसे वीडियो में पीछे से आवाज लगाई गई यह चीज़े भी ध्यान में आ रही है तो यह सारी चीज़े जल्दी बाहर आएगा आप मुझे लगातार अलग अलग तरीके से वही प्रशन पूछ रहे हैं मैं बहुत जिम्मेदार नेता हूं इसलिए मैंने किसी का भी नाम लेने से पहले कोई अपरादी किसी का नाम लेता है इसलिए वो नाम मैं यहाँ पर लू यह गलत बात होगी हाँ उसमें अगर कोई कि भी सुराग मिलेगा तो नाम मैं पक्का लूगा